Tokyo Paralympics में देश के लिए एक और शानदार पल, विनोद कुमार ने जीता मेडल। टोक्यो पैरालंपिक में डिस्कस थ्रोअर विनोद कुमार ने इतिहास रचा। विनोद ने डिस्कस थ्रो F52 final में 19.91 मीटर के साथ कांस्य पदक जीता। इसके साथ ही Tokyo Paralympics में भारत ने अब तक 3 मेडल अपने नाम कर लिए हैं। विनोद ने जैसे ही मेडल जीता, भारत में खुशी की लहर दौड़ गई। विनोद की पत्नी अनीता की आंखों से खुशी के आंसू छलक पड़े और उन्होंने कहा कि मैं इस जीत से बहुत खुश हूं। विनोद ने बहुत मेहनत की थी और 10 महीने से परिवार और बच्चों से दूर थे। मैं उनसे बहुत प्यार करती हूं। पीएम मोदी ने भी ट्वीट करके विनोद को जीत की बधाई दी है। देश के लिए Paralympics में शानदार प्रदर्शन करते हुए खिलाड़ियों ने देश का नाम रोशन किया है।